हेलो बच्चों, आज हम आपकी क्लास कक्षा तीन का, क्लास थर्ड का जो पहला पोएम है वो शुरू करेंगे, जिसका नाम है गुड मॉर्निंग। और इस पोएम में सबसे पहले कुछ आपको पिक्चर्स हम दिखाएंगे। देखिए, इसमें एक छोटी सी बच्ची है जो झांक रही है खिड़की से। ये आपके सूरज चाचू हैं, ये छोटी छोटी चिड़ियाँ हैं और यहाँ पर आपके दो ट्रीज़ हैं और यहाँ पर फ्लावर्स हैं। ठीक है बच्चों। अच्छा, अब ये बीडिंग कर रही है, मतलब गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग का मतलब होता है सुबह सुबह का जो हम नमस्ते करते हैं। अब आप लोग होते हैं जो छोटे बच्चे होते हैं, किसी भी चीज़ को देखकर बहुत ही ज़्यादा अचंभे में पड़ जाते हैं जब उनके सामने कोई नई चीज़ आती है। बिल्कुल इसी तरीके से आपके सामने ये जो बच्ची है जिसमें दो टू पोनीज़ हैं, पोनी मानी बच्चों चोटियाँ, और ये ग्रीन कलर का देखो ये अपर पहने हैं और रेड कलर का स्कर्ट है, बड़ी प्यारी सी बच्ची है। और ये छोटी बच्ची एक क्वेश्चन पूछ रही है गुड मॉर्निंग करते हुए। देखो क्या कहती है, ये बोलती है गुड मॉर्निंग स्काई। ठीक है जी, मतलब ये स्काई को जब ये उठती है, ये बच्ची जब उठती है तो अपने सामने खुला हुआ आसमान देखती है, और जब ये खुला हुआ आसमान देखती है तो स्काई को ये गुड मॉर्निंग करती है। ठीक है जी, उसके बाद ये कहती है गुड मॉर्निंग सन, यानी कि सूरज चाचू गुड मॉर्निंग। ये सूरज चाचू बोलती है और कहती है गुड मॉर्निंग। उसके बाद ये कहती है good morning little winds. Winds मानी आप जानते हैं जो हमें ठंडी ठंडी क्या लगती है, हवा। ये देखो विंड्स, विंड्स मानी क्या होता है, देखो हम लिख के बताते हैं आपको। हवाएं क्या होती हैं, हवाएं क्या होती हैं, हवाएं। ठीक है, और उसके बाद कहती है कि good morning little winds that run. Run मानी होता है चलना, चलना। और हवाएं कैसे चलती हैं, देखो ऐसे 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 चलती हैं। और जब हमारी बॉडी को छूती हैं तो हमें कैसा लगता है, बहुत अच्छा अच्छा लगता है। उसके बाद यही बच्ची कहती है कि गुड मॉर्निंग बर्ड्स। और बर्ड्स मानी क्या होता है, देखो नीचे दिया है ये प्यारी सी चिड़िया है। और इधर देखो हम आपको दिखाते हैं टू बर्ड्स यहाँ पर क्या कर रही हैं, फ्लाइंग कर रही हैं। तो ये इतनी प्यारी बच्ची है कि सबको गुड मॉर्निंग बोलती है। आपको भी क्या करना चाहिए, अपने जो बड़े लोग हैं, मम्मी हुए पापा हुए, उनको भी सुबह उठने के बाद नमस्ते करना चाहिए। और उसके बाद ये बोलती है कि गुड मॉर्निंग ट्रीज़। अभी जो ट्रीज़ हैं, ये जो देखो अभी आपको दिखाया था हमने पहले, इसीलिए तो दिखाया था हमने आपको। देखो ये ट्रीज़ हैं, ये देखो, ये देखो, तो इनको भी क्या बोलती है ये, गुड मॉर्निंग बोलती है कि गुड मॉर्निंग ट्रीज़। आप देखो ये इतनी प्यारी बच्ची है। उसके बाद कहती है एंड क्रीपिंग ग्रास। अब देखो ये ग्रास होती है ऐसे, ये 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 घास होती है, ठीक है जी। और ये कभी इधर लहलाती है, कभी जब हवाएं चलती हैं तो कभी इधर झुक जाती है, कभी इधर झुक जाती है। तो ये घास को भी गुड मॉर्निंग कहती है, ठीक है जी। उसके बाद कहती है एंड ब्राउनी बीज। बीज देखो यहाँ पे उसने दिया है बीज, बीज, ये देखो बीज, बी मानी होती है मधुमक्खी। और ये देखो ये फूल पे बैठी हुई है ब्राउन कलर की, भूरे या कत्थई रंग की मधुमक्खी बैठी है। तो इसको कहती है गुड मॉर्निंग ब्राउनी बीज, मधुमक्खियों मैं तुमको भी गुड मॉर्निंग करती हूँ। फिर एक क्वेश्चन ये पूछती है, इन सबसे ये एक क्वेश्चन पूछती है। वो बोलती है कि how did you find out it was a day, कि आपको कैसे पता लगा कि इस दिन जो है वो निकल आया है। आप मुझे ये बताओ कि जैसे मैं रात में सो जाती हूँ तो मेरे मम्मी पापा मुझे बिस्तर से उठाते हैं, वो कहते हैं बेटा उठो दिन निकल आया। तो तुमको कैसे पता लग जाता है कि दिन निकल आया है? Who told you night had gone away, और तुमको कौन बताता है कि रात जो है वो ख़त्म हो गई है। अब फिर बोलती है I am wide awake. Wide awake, देखिए ध्यान से सुनिएगा इसको। वाइड अवेक का मतलब होता है पूरी तरह जाग जाग गई ग, गई हूँ, पूरी तरह क्या हो गई हूँ, जाग गई हूँ। ये कहती है कि मैं पूरी तरीके से जाग गई हूँ। अच्छा, उसके बाद में फिर ये कहती है कि I am now to, जैसे पहले कहती है चिड़ियों से कि तुम भी जाग गई हो, हनी बी से कहती है तुम भी जाग गई हो, पेड़ से कहती है तुम भी जाग गए हो। तो अब ये बच्ची जो है ये कहती है देखो जब आप सब लोग जाग गए हो तो मैं भी पूरी तरीके से जाग गई हूँ।
फिर ये बोलती है कि I will be I will be right out to play with you हैं कि अब मैं, अब तुम उड़ रही हो, तुम शहद ले रही हो, अब मैं भी तुम्हारे साथ खेलने के लिए पूरी तरीके से तैयार हूँ। क्योंकि देखो इसने ब्रश भी कर लिया होगा, बहुत अच्छी बच्ची है ये। सुबह उठी, इसके मम्मी पापा ने उठाया, इसने ब्रश करा, बाथरूम गई, नहा गई लिया और ब्रेकफास्ट भी कर लिया। उसके बाद में ये कह रही है कि अब मैं तुम्हारे साथ क्या करूँगी, खेलूँगी। अब देखिए यहाँ पे दो या तीन क्वेश्चन हैं आपके लिए, बहुत प्यारे प्यारे क्वेश्चन हैं, आपको ऐसे ही बताना है। देखो ये पहले क्वेश्चन में पूछती है why is the child in the poem happy, कि जो बच्ची है वो इस पोएम में खुश क्यों है? वो इसलिए खुश है, देखो ये देखो आप, वो चिड़ियों को देखती है, वो हनी बी को देखती है, वो ग्रीन ट्री को देखती है, वो आसमान को देखती है, वो सूरज चाचू को देखती है और उनके साथ खेलना चाहती है, इसलिए बहुत खुश है। अब देखो आप दूसरा देखो question, whom does the child say good morning. अब ये जो बच्ची है वो किस किस से गुड मॉर्निंग करती है? तो देखो सबसे पहले ये स्काई, स्काई से करती है, ये नीला नीला दिख रहा है आपको, ये सब आसमानी तो है। फिर क्या करती है, सूरज चाचू से गुड मॉर्निंग करती है, चिड़ियों से गुड मॉर्निंग करती है, ट्रीज से गुड मॉर्निंग करती है, और यहाँ तक कि हनी बी से भी क्या करती है, गुड मॉर्निंग करती है। आया बेटा समझ में? अब देखो अगला वाला है, what does the child want to do. देखो ये what does the child want to do, तो यहाँ पे देखो ये इसका आंसर ये देखो, I will be right out to play with you. तो इसमें आप देखिए ये बच्ची जो है इन सब के साथ, चिड़ियों के साथ, पेड़ों के साथ, सूरज के साथ, हनी बी के साथ क्या करना चाहती है, खेलना चाहती है। ठीक है, और इसको एक दो बार आप वीडियो देख लेना इसको, तो आपको ये पूरी तरीके से याद हो जाएगी। ठीक है बेटा, और हम अगला वीडियो में जल्दी ही आपसे मिलेंगे। Thank you, thank you very much.